पिछले एपिसोड में आप सबने देखा कि समर का भूत समीरा को अपना सच बताने ले जाता है और उस जगह खड़ा कर देता है जहां समर एक पार्टी में गया था। वहीं समीरा को पता चलता है कि समर के साथ नेहा नाम की लड़की ने बहुत गलत किया, मगर सबसे बड़ा खुलासा तो तब होता है जब समीरा के सामने ऋषि आकर खड़ा हो जाता है, जो कि समीरा का ही एक्स बॉयफ्रेंड था, और ऋषि और नेहा मिलकर समर को मार डालते हैं। अब देखिए आगे की कहानी। समीरा कैंप में बैठे लड़कों के उस ग्रुप में समर को भी बैठा हुआ देखती है, मगर समर हमेशा की तरह बस चुपचाप बैठकर मुस्कुरा रहा था। समर, ये तुम हो? तो क्या तुम भी आए थे इस कैंप में?
<laughs> समीरा, मैं तो उस बस में भी ठीक तुम्हारे पीछे ही बैठा था जिसमें तुम चढ़ी थी। उस दिन तुम बस में जैसे ही चढ़ी तो मेरी नजर तुम पर पड़ी और मैं बस तुम्हें देखता ही रह गया। कितनी सुंदर है ये लड़की, अगर ये मेरे बगल वाली सीट पर आकर बैठ जाए तो मेरा तो सफर ही खूबसूरत हो जाए। मगर तुम तो ऋषि के पास बैठी थी और मैं हमेशा की तरह ही चुप रह गया। मगर किस्मत का खेल देखो, तुम इसी कैंप में आ गए। मैं तुम्हें हर पल नोटिस करता था, तुमसे बात भी करना चाहता था, मगर कभी कुछ बोल ना सका। और फिर एक दिन मैंने हिम्मत करी, आज मैं समीरा को बता दूंगा कि मैं उसे चाहने लगा हूं। और जब मैं तुम्हें बताने आया तो मैंने देखा कि तुम और ऋषि एक दूसरे के करीब हो और मैं रोता हुआ वापस चला गया।
अच्छा, तो वो तुम थे जो छिपकर हमें देख रहे थे?
इतना ही नहीं, मैं ये भी जान गया था कि तुम इच्छाधारी नागिन हो। जब तुम और ऋषि पानी में गिरे थे तब भी मैं वहीं खड़ा था और तुमसे बस इतना कहना चाहता था कि मुझे तुम्हारे रूप से कोई दिक्कत नहीं है, मुझे तुम्हारे मन से प्रेम है।
ये सुनते ही समीरा रोने लगी। समर और समीरा दोनों वक्त में लौट आते हैं। मगर तुम्हारे साथ ऐसा क्यों हुआ?
ऋषि और मैं एक ही शहर से थे। नेहा अमीर भाई की बिगड़ी हुई बहन थी। उसका दिल लोगों पर खिलौनों की तरह आ जाता था। मुझ पर भी उसका दिल आ गया था, मगर मैं तो तुमसे प्रेम करता था, तो मैं कैसे उस नेहा को अपनाता और उसका ईगो हर्ट हो गया।
तुम मेरे पास क्यों आए समर? तुम तो खुद एक भूत हो, कुछ भी कर सकते थे।
समीरा, मेरे मरने के बाद मैंने भूत बनकर ऋषि से बदला लेना चाहा, मगर वो और उसकी बहन किसी तांत्रिक के पास जाकर कोई रक्षा कवच लेकर आ गए, जिससे मैं उनके करीब नहीं जा सकता हूँ। और तुम तो एक नागिन हो, इसीलिए।
ओह, इसलिए तुम मुझे उस पूजा को करने से रोक रहे थे ताकि मेरे पास मेरे नागिन का रूप रहे।
हाँ समीरा, मुझे बस तुम्हारा ही ख्याल आया और मैं तुमसे मिलने आ गया। क्या तुम मेरे इस बदले में मेरा साथ दोगी?
समर अपना जला हुआ हाथ समीरा के आगे लाता है। समीरा समर की ओर देखती है, तभी उसकी आंखों से एक आंसू गिर जाता है और जैसे ही जमीन पर वह गिरता है, वह चारों ओर बहुत सारे सुंदर फूल खिल जाते हैं, जिन्हें देखकर समीरा समर के भूत को गले लगा लेती है। हाँ समर, मैं तुम्हारे साथ हूँ। हम मिलकर तुम्हारा बदला उन जालिमों से लेंगे, पर आखिर मुझे करना क्या होगा? और समर समीरा के कान में कुछ फुसफुसाता है और समीरा हंसकर घर लौट जाती है। ऋषि अपने शहर में अपनी शादी की तैयारियां कर रहा था। तभी ऋषि बाजार में कुछ सामान लेने आता है और उसे अपनी गाड़ी के कांच में किसी लड़की की परछाई सड़क पर दिखाई देती है, जिसे देख ऋषि तुरंत अपनी गाड़ी रोक देता है और गाड़ी से उतरता है और उस लड़की के पास जाकर उसका हाथ पकड़ता है। लड़की मुड़ती है, दोनों एक दूसरे को देखते हैं।
समीरा, तुम तुम यहाँ कैसे?
ऋषि, तुम मुरादाबाद में रहते हो? ऋषि समीरा के गले लगता है कि तभी उसे याद आता है कि समीरा तो एक नागिन है।
पर तुम तुम तो वो कभी सांप कभी लड़की बन जाती थी ना।
<laughs> अरे उसे तो मेरे माँ बापा ने पूजा करवा के छुटकारा दिला दिया। अब ना कोई ताबीज और ना ही सांप। अब मैं तुम सबकी तरह नॉर्मल हूँ। ये सुन ऋषि बहुत खुश होता है।
पर तुम यहाँ क्या कर रही हो?
यहाँ मेरी आंटी रहती हैं, मैं बस उन्हीं के पास रहने आई हुई हूँ।
अरे वाह, चार दिन बाद मेरी शादी है, तब तक तुम जरूर रुकना।
और दोनों मुस्कुराकर चले जाते हैं। नहीं ऋषि, मैं किसी भी हाल में तुम्हें ये शादी नहीं करने दूंगी। तभी समर का भूत भी आ जाता है।
वो सब तो ठीक है, पर तुमने ताबीज अपने हाथ से कैसे निकाला?
कल घर जाने के बाद मैंने अपना कमरा बंद किया और मैं शिवजी की आराधना करने लगी। तभी नागदेव प्रकट हुए।
कहो समीरा, क्या कष्ट है तुम्हें?
नागदेव, आप तो सब कुछ जानते हैं। अब मैं एक ऐसी लड़ाई लड़ने जा रही हूँ जहाँ मेरा ये नागिन रूप कमजोरी नहीं, मेरा हथियार बनेगा, मगर मेरी शक्तियों पर कोई काबू नहीं है।
बेटा, मन पर काबू करने के लिए तुम बिना रुके जाप करो और फिर खुद की शक्तियों को पहचानो।
फिर मैंने पूरी रात शिवजी जी का जाप किया और जब सुबह देखा तो वो ताबीज मेरे हाथ पर नहीं था। और समर, अब मैं जब चाहूं तब अपने नागिन रूप में आ सकती हूँ। और समीरा नागिन रूप में आकर दिखाती है।
शाबाश समीरा, अब हमारा बदला लेने से हमें कोई नहीं रोक सकता है।
और अगले दिन ऋषि समीरा को अपने घर पर बुलाता है। समीरा बहुत सुंदर बनकर उसके घर जाती है। तभी ऋषि की नजर समीरा पर पड़ती है और वो समीरा के पास जाता है।
तुम बहुत सुंदर लग रही हो समीरा।
मुझे अपना घर नहीं दिखाओगे ऋषि? और ऋषि समीरा को अपना घर दिखाने लगता है। समीरा चारों ओर देख लेती है। समर, मैंने अच्छे से देख लिया, इस घर पर कोई रक्षा कवच नहीं है। शायद वो ऋषि के शरीर से ही जुड़ा है। तुम घर में आ सकते हो।
और तभी अचानक घर की सभी लाइट्स ऑन ऑफ़ होने लगती हैं और दरवाजे खुलने बंद होने लगते हैं। तभी एक ज़ोर का हवा का झोंका आता है और सब नॉर्मल हो जाता है। <laughs> अब होगा असली एक्शन शुरू। मेरा समर भी अब आ चुका है। घर के बाकी लोग ये नज़ारा देखकर चौंक गए थे। ऋषि, ये सब क्या हो रहा है? कहीं कोई भूत तो नहीं?
नहीं नहीं समीरा, भूत वूत कुछ नहीं होते हैं।
और ऋषि समीरा को दूसरी जगह ले जाता है।
और ये देखो, ये हमारा स्टोर रूम है।
समीरा अंदर झांक कर देखती है और एकदम से ज़ोर से चिल्लाती है। ऋषि, कोई मेरा हाथ अंदर की ओर खींच रहा है ऋषि, मुझे बचाओ, वो मुझे अंदर ले जा रहा है। आ!
क्या हुआ समीरा, कौन है वहां?
समीरा नाटक करते हुए अंदर घुसती है और ऋषि का हाथ पकड़कर उसे भी स्टोर रूम के अंदर ले जाती है।
तुम ठीक तो हो ना समीरा?
<laughs> क्यों डरा दिया ना? कैसी लगी मेरी एक्टिंग? मैं तो बस थोड़ी सी मस्ती कर रही थी। तभी समर स्टोर रूम का गेट ज़ोर से बंद कर देता है और ऋषि और समीरा अंदर ही बंद हो जाते हैं।
देखो अब ये क्या हो गया, मुझे बहुत सारा काम है समीरा, तुम भी ना।
फिर समीरा ऋषि को खींचकर अपने पास ले आती है।
ये तुम क्या कर रही हो समीरा?
बोलो मत, वरना वो भूत सुन लेगा। ऋषि चुप हो जाता है। तुम तो उस दिन ऐसे चले आए थे ऋषि, जैसे तुमने मुझसे कभी प्यार किया ही ना हो। फिर मेरी याद नहीं आई तुम्हें? और समीरा रोने का नाटक करके ऋषि के सीने से लग जाती है और उसके शरीर पर कुछ ढूँढने लगती है।
समीरा, तुम एक नागिन थी और मैं इंसान, हमारा मिलन असंभव था और वैसे भी तीन दिन बाद मेरी शादी है, इन बातों का अब कोई फायदा नहीं।
पर ऋषि, अब मैं इंसान हूँ और तुमसे बहुत प्रेम भी करती हूँ। तभी समीरा को ऋषि के गले में एक अजीब सी माला नज़र आती है। लगता है यही है वो रक्षा कवच, मुझे इसे ऋषि के गले से अलग करना होगा। और समीरा फिर से ऋषि के गले लगती है।
पर समीरा, आ, मैं अब क्या कर सकता हूँ?
समीरा चालाकी से उस माला को अपने बालों में फंसा देती है और जैसे ही वो ऋषि से दूर होती है, ऋषि की माला समीरा के बालों में आ जाती है और ऋषि का रक्षा कवच टूट जाता है। तभी समीरा के पीछे रखे कांच में ऋषि को समर खड़ा नज़र आता है।
अब तू कैसे बचेगा ऋषि? मैं अब वापस आ गया हूँ।
ऋषि कांच की ओर इशारा करता है।
वो, वो यही है, यही है समीरा, वो वापस आ गया है।
कौन कौन वापस आ गया है ऋषि? यहाँ तो कोई भी नहीं है।
और समर कांच में से निकलकर दौड़ता हुआ ऋषि की ओर आता है, मगर ऋषि तभी समीरा के बालों में लगी उस माला को निकालकर समीरा को जोर से धक्का देता है और वो माला फिर से पहन लेता है, जिससे समर ऋषि को छू नहीं पाता। तभी ऋषि देखता है कि उसके धक्के से समीरा टेबल पर जाकर गिरी है, जिससे उसके सिर पर गहरी चोट लगी है। अब देखिए आगे, समीरा और समर एक तो हो गए, मगर क्या वो अपने लिए इंसाफ कर पाएंगे? जानने के लिए देखिए हमारी ये दिलचस्प कहानी ओनली ऑन Love City.
कहानी जारी रहेगी।
ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Love City और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी कोई भी स्टोरी आपसे मिस ना हो जाए।